हेलो स्टूडेंट्स, मैं Nikhil gupta स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग 2.3 एक्सरसाइज के क्वेश्चंस स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो तक हमने 2.3 एक्सरसाइज का बेसिक कंसेप्ट सीख लिया था और उससे रिलेटेड जितने भी एग्जाम्पल्स थे वो सारे कर लिए थे। अब उन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अगर आपने वो एग्जाम्पल वाला वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जरूर देख लें। उसके बाद ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलिए शुरू करते हैं। आ, पहला क्वेश्चन है, divide the polynomial px by the polynomial gx and find the quotient and remainder in each of the following. अपने को टोटल तीन पार्ट दे रखे हैं फर्स्ट क्वेश्चन के। फर्स्ट इधर कर रहे हैं अपन, उसके बाद सेकंड और थर्ड भी देखेंगे। ये थर्ड पार्ट है, ठीक है। तीनों उसी तरह के पार्ट्स हैं, काम वही करना है, अपने को डिवाइड देना है, बेसिक सिर्फ डिवाइड देना है और कुछ दिमाग नहीं लगाना है एक्स्ट्रा। तो मैं डिवाइड देना शुरू कर रहा हूँ। डिवाइड देने के लिए इसने बोला है कि px में gx का डिवाइड देना है। ऑब्वियसली जो बड़ा है वो अंदर रहेगा डिवाइड के, वो तो जाहिर सी बात है वैसे भी। चलिए शुरू करते हैं। तो यहां पर मैंने लगाया डिवाइड का साइन, ये रहा px और ये है x cube minus three x square और प्लस में फाइव एक्स और माइनस थ्री, माइनस थ्री, ठीक है। और gx, gx हमारे पास है x square minus two, x square minus two. अब इस x square minus two को आप, एक ऑप्शन ये है कि डायरेक्ट आपने यहां पर x square minus two लिख दिया, लेकिन मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, लास्ट क्लास में मतलब जो एग्जाम्पल्स करवाए थे इससे रिलेटेड, उसमें मैंने आपको बताया था कि कभी भी आप डायरेक्ट ऐसे मत लिखो। मतलब अगर आपके पास कोई टर्म मिसिंग दिख रहा है ना, जैसे यहां पर एक टर्म मिसिंग दिख रहा है, एक्स स्क्वायर के बाद एक्स वाला टर्म नहीं है यहां, तो चलो सब कुछ है, three power then two power then one power then zero power, या कह लो कांस्टेंट टर्म, एक ही बात है, किसी की भी पावर जीरो मतलब वन हो जाता है, वो तो कांस्टेंट टर्म हो जाता है उसका मतलब। ऐसे यहां पर दिख रहा है क्या, टू पावर के बाद वन पावर कहां गई, सीधा जीरो पावर आ गई, वन पावर नहीं है, तो इसका मतलब ये पूरा नहीं है अभी। हालांकि ऐसा नहीं है कि इसको लेकर के नहीं कर सकते काम, लेकिन बेटर क्या रहेगा, बेटर ये रहता है जिससे गलती होने के चांसेस कम रहते हैं, मिस्टेक्स कम होंगी आपकी। बेटर ये रहेगा कि आप इसको कंप्लीट लिख लो, x square plus zero x और माइनस टू, इसको ऐसा लिख लो आप, मतलब सब कुछ लिख लो, जो मिसिंग है उसके जीरो लगा दो कोफिशिएंट, और काम उससे इजी हो जाएगा, आगे बढ़ जाओ आप उसके बाद में। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, यहां लिखोगे x square plus zero x और माइनस टू, ये लिखो आप यहां पर, ठीक है। अब देखते हैं जरा फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से करते हैं, तो फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से अगर करते हैं तो ये हो जाएगा, एक्स क्यूब को जब डिवाइड दे रहे हैं एक्स स्क्वायर से तो कितना बनेगा, एक्स क्यूब को फर्स्ट वाले को जब फर्स्ट वाले से डिवाइड देते हैं तो कैंसिल आउट होकर के सिंपल एक्स बन जाता है वो। क्लियर है बात? तो सिंपल एक पावर एक्स की बन जाएगी। तो यहां पर क्या आएगा, एक्स। अब इस एक्स को इस पूरे से मल्टीप्लाई करके यहां लिखना है। बेसिक प्रोसेस जो अपन ने और क्वेश्चंस में किया है वही काम करना है सब में। X into x square x cube बन जाएगा, same x into zero x जीरो एक्स स्क्वायर बन जाएगा, same x into minus two minus two x बन जाएगा, और यहां पर हम इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं तो ये आएगा माइनस, यहां माइनस, यहां माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और ये हमारा कैंसिल आउट हो रहा है, हमेशा होगा, फर्स्ट वाला बताया था आपको। Minus three x square minus zero x square, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर यहां बचेगा, और same plus five plus two मतलब प्लस सेवन एक्स ये हो गया, और लास्ट माइनस थ्री भी ले लो। देखो जरा इससे लो डिग्री पॉलिनोमियल तो नहीं है, नहीं है, इसका मतलब और डिवाइड जाएगा अभी देते हैं इसके फर्स्ट टर्म को इसके फर्स्ट टर्म से डिवाइड देते हैं, तो ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर में जब आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड दोगे तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट होने के बाद क्या बचेगा, माइनस थ्री आ जाएगा। ये रफ का काम है इस तरफ जो मैंने किया है, ये फेयर में नहीं करना है। तो यहां पर क्या आ जाए, माइनस थ्री आ रहा है यहां पर। अब इस माइनस थ्री को इन तीनों से मल्टीप्लाई करके यहां लिखना है, तो minus three into x square minus का three x square minus three into zero x minus का जीरो एक्स, माइनस ले लो प्लस ले लो, जीरो के आगे प्लस माइनस की कोई टेंशन है ही नहीं, और minus three into minus two which is plus six, ये हो गया, ठीक है। अब यहां से ये चीज sign change plus plus minus cancel out, plus seven x यहां बच गया क्योंकि जीरो और सेवन में तो सेवन हो जाएगा, और माइनस थ्री माइनस सिक्स मिलके माइनस नाइन हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्वोशेंट आ गया और ये रिमाइंडर हो गया। तो यहां पर क्या क्या चीजें पूछी है, एक तो क्वोशेंट और एक रिमाइंडर लिख दो, क्लियरली लिख दो कि ये हमारे पास आ रहा है x माइनस थ्री और नेक्स्ट ये हमारे पास आ रहा है seven x minus nine, seven x minus nine, ये आ गया अपने पास में ओवरऑल, ये फाइनल आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करना है अपने को। ये हमारा फर्स्ट पार्ट था, सिमिलर तीन पार्ट हैं, जल्दी जल्दी कवर कर लेते हैं उनको भी। देखो नेक्स्ट क्या है अपना, ये है पी एक्स और ये है जी एक्स। अब यहां पर डिवाइड देना है, डिवाइड देते टाइम मैंने जो आपको तरीका बताया है, जो सिखाया है कि भाई कैसे क्या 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 चीजें ध्यान देनी है, वही ध्यान देना है बस, और कुछ नहीं। जैसे ये एक्स की पावर फोर है, थ्री पावर यहां दिख नहीं रही अपने को, तो जो नहीं दिख रहा है उसको जीरो लगा करके लिख लो, बस इतनी ही बात ध्यान देने की, और कुछ ध्यान देने का है ही नहीं इसमें, और कुछ है ही नहीं, सिंपल है काम बाकी का। तो, तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर ये हो गया, प्लस का फोर एक्स ये हो गया, और प्लस का फाइव ये हो गया, ठीक है। तो ये मैंने पी एक्स लिख दिया, इसके साथ में इसका विशेष ध्यान देना है, ये ध्यान देने वाली बात है। जिसकी कमी है उसको जीरो लगा के लिख दो, उससे आसान तरीका पॉसिबल ही नहीं है दो polynomials को डिवाइड देने का, अगर ये ट्रिक लगाते हो तो आप। ऐसे यहां पर देखो, यहां ये सीक्वेंस में नहीं है, सीक्वेंस में नहीं है तो पहले सीक्वेंस में बनाओ। कैसे लिखोगे, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस वन, ये सीक्वेंस में हो गया।
तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, अब शुरू करते हैं मतलब अब काम अपना। तो यहाँ पर आप लिखोगे, देखो फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से डिवाइड देते हैं तो x की जो 4 पावर है उसको x की 2 पावर से डिवाइड दोगे तो 2 पावर बचेगी अपने पास, ठीक है। तो यहाँ पर x की पावर 2 हो गई, x की पावर 2 इससे मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ लिखेंगे तो x square into x square x to the power 4, x square into x 3 power हो गई, माइनस साइन के साथ में, प्लस माइनस माइनस, साइन का भी ध्यान देना है, और x square into one which is plus x square, क्या बनेगा जरा सब्ट्रैक्ट कर लें अपन। सब्ट्रैक्ट करने पर ये माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस, और ये कैंसिल आउट हो गया अपना, ठीक है, ये कैंसिल हो गया। और यहां से जीरो एक्स क्यूब और प्लस का एक्स क्यूब मिलकर के वन एक्स क्यूब रह गया, इसका तो कोई रोल नहीं है, ये वन का वन एक्स क्यूब है तो वन एक्स क्यूब रह गया, minus three x square minus one x square minus का फोर एक्स स्क्वायर हो गया, और लास्ट ये एक और लिख लेंगे अपन प्लस का फोर एक्स। इसके बाद सेम वही, इसको इससे डिवाइड देना है, तो x power three divided by x power two which is equal to x three minus two power one power, तो प्लस एक्स यहां और आ जाएगा। प्लस एक्स को इन तीनों से मल्टीप्लाई करके यहां पर लिखना है, तो plus x into this x cube plus x into this minus x square plus x into one plus x, और अगेन सब्ट्रैक्शन, तो साइन चेंज, सब्ट्रैक्शन में साइन चेंज, और ये चीज कैंसिल आउट हो जाएगी। Minus four x square plus four plus one x square minus four plus one which is equal to minus three x square and plus four x minus one x plus three x, ठीक है, लास्ट प्लस फाइव, बस इसके बाद और कुछ होगा नहीं। वैसे भी एक बार और डिवाइड जा रहा है, इसको इससे डिवाइड देके देखो कि यहां पर क्या लिखना है। तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर को जब आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड दोगे तो माइनस थ्री आ जाएगा, तो यहां पर क्या आ रहा है माइनस थ्री, ठीक है। अब इस माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर लो इसको, तो minus three into x square minus three x square minus three into minus x plus का three x minus three into plus one minus three, subtraction, यहां साइन चेंज, यहां साइन चेंज, यहां साइन चेंज, ये हमेशा कटेगा, फिक्स्ड है, इसको कोई नहीं रोक सकता। इस बार कोइंसिडेंस है कि ये भी कट रहा है, जरूरी नहीं है सेकंड वाला कटे, फर्स्ट वाला जरूर कटेगा, फर्स्ट की गारंटी है, आगे की गारंटी नहीं है, ठीक है। अच्छा प्लस फाइव प्लस थ्री मिलकर के एट हो जाएगा, तो ये अपना क्या बन गया, मैं अब अलग से नहीं लिख रहा, इसी में बोल देता हूं आपको कि ये हमारे पास आया है क्वोशेंट, और ये हमारे पास आया है रिमाइंडर। ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड पार्ट, ध्यान देने वाली बात क्या थी, जो मिसिंग टर्म है, जो मिसिंग पावर वाली टर्म है, उसका कोएफिशिएंट जीरो लेकर के उसको मिस नहीं करना है, उसको लिखना है, हटाना नहीं है, उसको छोड़ नहीं देना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट और भी धमाकेदार है, ये तो मजेदार ही एकदम कमाल का है तो क्वेश्चन ही। दिखने में छोटे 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 दिख रहे हैं, लेकिन इतने छोटे छोटे नहीं बनाएंगे अपन इसको। देखो क्या बनाएंगे, इसको क्या लिखोगे आप, x की पावर फोर तो है ही, लेकिन थ्री पावर नहीं है, टू पावर नहीं है, सीधा वन पावर और जीरो पावर है उसके बाद में। तो जो मिस हो रहा है, जो नहीं लिखा हुआ है, जीरो लगा के लिखो, लिखना सबको है। ठीक है, सो जीरो एक्स की पावर थ्री हो जाएगा, जीरो ही एक्स की पावर टू हो जाएगा, और बाकी तो है ही माइनस फाइव एक्स और प्लस सिक्स है ही। इसको आप इस तरफ लिख दो, माइनस का एक्स स्क्वायर पहले लिखा जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर तो पहले लिखा जाएगा ना, क्योंकि टू पावर वाली टर्म है, वन पावर वाली नहीं है तो कोई इश्यू नहीं है, वो जीरो एक्स हो गया और प्लस टू लास्ट में अपन लिख रहे हैं। क्लियर है यहां तक? चलो ठीक है। डिवाइड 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 देने का प्रोसीजर शुरू करना है, करो। ये फोर, फिर zero x cube, zero x two minus five x plus six and this one is minus x square zero x and plus two. ठीक है, चलो ओके ओके, आगे बढ़ते हैं अपन। फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से डिवाइड देते हैं, तो x to the power four divided by minus x square which is equal to minus x square, nothing else. So minus x square तो यहां आएगा, ध्यान रखना है ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव है, तो कट करके ये माइनस तो बचेगा ना, तो जो यहां आ रहा है ना वो एज इट इज आएगा, भले ही नेगेटिव आ रहा हो भले ही पॉजिटिव आ रहा हो, अपने को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो है वो यही है। ठीक है, अब इसको पूरे इससे मल्टीप्लाई कर लो तो minus x square into minus x square minus minus plus होकर के एक्स की पावर फोर हो जाएगा, दो और दो चार पावर हो गई। ठीक है, minus x square into zero x, तो माइनस का जीरो एक्स क्यूब कह सकते हो, one power and two power, भाई जीरो एक्स है और माइनस का एक्स स्क्वायर है तो एक्स की तो पावर थ्री हो जाएगी ना, अल्टीमेटली बनेगा जीरो भले, लेकिन जीरो एक्स क्यूब। अब आप यहाँ माइनस लगाओ प्लस लगाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो के आगे, जीरो के आगे प्लस माइनस मैटर नहीं करता है। ठीक है, minus x square into two, so minus two x square. अब देखो आगे साइन चेंज करना है, करा, माइनस प्लस हो गया, प्लस हो गया, ये तो कट गया, ये जीरो जीरो, इसका कोई रोल ही नहीं रहा, जीरो एक्स क्यूब है, लेने की जरूरत ही नहीं है, खत्म ही हो गया एकदम। ये plus zero x square plus two x square, तो टू एक्स स्क्वायर तो लिया जाएगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, है ना। और माइनस फाइव एक्स और प्लस में सिक्स, क्लियर। फर्स्ट वाले को फर्स्ट वाले से डिवाइड दिया, टू एक्स स्क्वायर को डिवाइड दे रहे हैं माइनस एक्स स्क्वायर से, अगर माइनस एक्स स्क्वायर से डिवाइड दे रहे हो तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर तो कटेगा, माइनस टू बचेगा, तो यहां क्या आ गया माइनस टू, क्लियर, ठीक है। So minus two into this, minus two into minus x square plus two x square, minus two into zero x plus zero x या माइनस जीरो एक्स जो भी लिखना चाहो, minus two into plus two minus four, क्या बच रहा है देखें जरा, sign change, minus minus plus cancel out हमेशा होगा, माइनस का फाइव एक्स तो ये बचा क्योंकि माइनस फाइव और माइनस जीरो माइनस फाइव ही रहेगा, six plus four which means ten, इससे आगे डिवाइड नहीं जाएगा क्योंकि ये कम डिग्री का पॉलिनोमियल आ गया, इसका डिग्री वन है, इसका डिग्री टू है, x divided by x square थोड़ी कुछ होता है, तो यहां पर खत्म करो। और खत्म करने के बाद में ये तो मैं हटा देता हूं, ये क्या बन गया अपना, मैं लिख देता हूं, ये अपना है क्वोशेंट और ये अपना है रिमाइंडर, ठीक है, ये चीज अपने को ध्यान रखनी है। तो ये ओवरऑल काम इस तरह से करना है, डिवाइड देने में बस यही ओवरऑल प्रोसीजर है, कुछ करना ही नहीं है डिवाइड में। डिवाइड में जो मेन चीज ध्यान देने की थी ना, तीनों क्वेश्चंस में जो काम की थी, स्पेशली इस वाले क्वेश्चन में, स्पेशली इस वाले क्वेश्चन में कि जो चीज मिसिंग है वहां जीरो लगाओ, जो चीज मिसिंग है वहां जीरो लगाओ, बस ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जो ध्यान देने की है। चलो अगला भी लगभग इसी तरह का है, सेकंड नंबर जो हम लोग करने वाले हैं वो भी लगभग ऐसा का ऐसा ही है, ऑलमोस्ट ऐसा है, सेम है, सिमिलर सा मान सकते हो। Check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial by dividing the second polynomial by the first polynomial, ठीक है, सेकंड पॉलिनोमियल में फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड लगा देना है। ऑब्वियसली ये बड़ा है तो ये ऊपर रहेगा, ये नीचे रहेगा डिवाइड में, तो वैसे ही पता है अपने को, ये ना बोले तो भी पता है। मेन बात ये है कि ये क्या पूछ रहा है, check whether the first polynomial is a factor of the second, first polynomial is a factor of the second, ये चेक करना है। ये कैसे चेक होगा, ये कैसे पता चलता है कि ये इसका फैक्टर ही है, ये कैसे पता चलेगा? इसका लॉजिक बताऊंगा मैं आपको, ऐसे हवा में बात नहीं कर रहा, टेंशन ना लो आप, लॉजिक में बताऊंगा आपको। फैक्टर पता करना है ना, तो फैक्टर पता करने का तरीका यह है कि रिमाइंडर आप चेक करो। रिमाइंडर क्या है? रिमाइंडर अगर जीरो आ रहा है तो फैक्टर है, अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा तो वो उसका फैक्टर नहीं है। नॉट फैक्टर के लिए क्या कंडीशन है? नॉट फैक्टर की कंडीशन ये होती है कि रिमाइंडर जो है Not equal to zero होना चाहिए। मतलब सारा खेल रिमाइंडर का है और किसी का कोई खेल नहीं है। लॉजिक मैं आपको दे रहा हूं, ध्यान से सुने, ध्यान से सुनना है। लॉजिक क्या है, अपने पास क्या फॉर्मूला हुआ करता था, अपने पास फॉर्मूला क्या है, dividend, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. ठीक है, ये अपने division algorithm थी जो अपन ने लास्ट क्लास में डिस्कस करी थी। अब हम कहना चाह रहे हैं कि मान लो एक बार के लिए रिमाइंडर जीरो है तो क्या वो फैक्टर बनेगा क्या, चेक कर लेते हैं। रिमाइंडर मान लो जीरो है, या फिर इसको ऐसा लिख लो कि डिविडेंड जो है वो अपना पी एक्स है एक बार के लिए, ये अपना जी एक्स है डिवाइजर, और क्वोशेंट अपना क्यू एक्स है, और रिमाइंडर अपना आर एक्स है। इसको मैथमेटिकली ऐसे लिख सकते हैं पॉलिनोमियल फॉर्मेट में, तो पॉलिनोमियल चल रहे हैं तो रिमाइंडर को आर एक्स लिख दिया, क्वोशेंट को क्यू एक्स लिख दिया, डिविजर को डिवाइजर को जी एक्स लिख दिया और डिविडेंड को पी एक्स लिख दिया। अब अगर आर एक्स जीरो हो जाए तो, अगर आर एक्स जीरो हो जाए तो देखते हैं क्या बनता है उस केस में। तो पी एक्स जो आएगा वो आएगा जी एक्स इंटू क्यू एक्स। कब? अगर आर एक्स जीरो हो जाए तो, अगर आर एक्स जीरो हो जाए तो ऐसा होगा। अब इससे क्या हुआ, ध्यान से समझो इस चीज को, इससे क्या हुआ, इससे पी एक्स दो polynomials में फैक्टराइज हो गया। भाई यही तो होता है ना फैक्टर, कि एक polynomial is equal to this into this polynomial. अगर एक पॉलिनोमियल है x square plus five x plus six, तो ये हो जाए x plus two into x plus three, यही तो होता है ना। अगर यहां प्लस में और कुछ ले लिया फाइव या सिक्स या टेन कुछ और, तो फैक्टराइज नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर ये फाइव सिक्स जो भी प्लस में है ये सारा हट जाए तो अब तो फैक्टराइज मानोगे इसको। दो चीजें, दो polynomials अगर मल्टीप्लाई में है इसके, इस पॉलिनोमियल के इक्वल में दो पॉलिनोमियल मल्टीप्लाई में है, तो यही तो उसके फैक्टर होंगे। तो यहां पर अगर रिमाइंडर जीरो हो रहा है, ध्यान से समझना, अगर रिमाइंडर जीरो हो रहा है तो पीएक्स पॉलिनोमियल के फैक्टर्स कौन कौन हो गए, जीएक्स एंड क्यूएक्स। दो फैक्टर्स निकलेंगे उस केस में उसके पीएक्स के, जीएक्स एंड क्यूएक्स। वो जीएक्स और क्यूएक्स फर्दर और ब्रेक हो सकते हैं, उससे मतलब नहीं है, लेकिन पीएक्स दो polynomials में ब्रेक हो गया, दैट मींस पीएक्स फैक्टराइज हो गया। तो फैक्टराइज हुआ दो फैक्टर्स में, कौन कौन से, जीएक्स एंड क्यूएक्स। तो वो यही पूछ रहे हैं, first polynomial is a factor of the second, वो कब पॉसिबल है, जब रिमाइंडर जीरो हो जाए, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। रिमाइंडर जीरो होना पड़ेगा, रिमाइंडर जीरो होते ही वो फैक्टर बन जाएगा। तो अल्टीमेटली अपने को डिवाइड देना है और कुछ नहीं करना। जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया है वही सेकंड क्वेश्चन में करना है, सिर्फ डिवाइड देना है। डिवाइड देने के बाद बस ये चेक करना है कि रिमाइंडर कितना आ रहा है। पिछले तीन क्वेश्चंस में रिमाइंडर बन रहा था, देखो इसमें भी रिमाइंडर आ रहा है, मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है। जीएक्स जो है वो पीएक्स का फैक्टर नहीं है। सेकंड वाले केस में भी रिमाइंडर आ रहा है, कुछ भी आ रहा हो भले उससे मतलब नहीं है, आ रहा है जीरो के अलावा कुछ भी, तो इसका मतलब जीएक्स जो है पीएक्स का फैक्टर नहीं है। नेक्स्ट थर्ड वाले में भी सेम केस है, यहां भी रिमाइंडर आ रहा है, इसका मतलब gx जो है px का फैक्टर नहीं है। अब आगे वाले क्वेश्चंस में हमने को चेक करना है कि आगे क्या हो रहा है भाई, आगे के क्वेश्चंस में क्या प्रोसीजर चल रहा है, क्या सिस्टम चल रहा है। तो मैं सेम क्वेश्चन को ही नेक्स्ट पेज पे ले रहा हूं, ठीक है, और डिवाइड देके देखता हूं कि क्या बनता है। देखो नेक्स्ट क्या है, इसी क्वेश्चन को पिछले तो अपन ने केवल समझा था, अब यहां पर सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन मैं यहां से शुरू कर रहा हूं इसका। तो सॉल्यूशन में सेम ये पॉलिनोमियल इससे डिवाइड देना है अपने को, तो डिवाइड का साइन लगा करके काम शुरू कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Four power, three power, two power, one power, zero power, मतलब सबको सिस्टमेटिकली है, इधर तो कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं। ये हो गया थ्री टी क्यूब, ये हो गया माइनस टू टी स्क्वायर, ये हो गया माइनस नाइन टी और ये हो गया माइनस ट्वेल्व। ये अपने पास है ओवरऑल, ठीक है। अगर इसकी बात करें तो इसकी बात करें तो टू पावर के बाद वन पावर नहीं है, यहां पर वन पावर नहीं है, तो ऐसे केस में क्या करना है, ऐसे केस में वन पावर यहां लगाओ, t square plus zero t, one power zero लगा के लगा दो, क्या दिक्कत है। जो कुछ नहीं है, जो मिसिंग दिख रहा है, जो अवेलेबल नहीं दिख रहा है, यहां पर आपको जीरो लगा के लिख दो, उसको अवेलेबल कर दो, ठीक है। आगे बढ़ो, जल्दी से आगे का काम शुरू करना है। टू टी की पावर फोर को डिवाइड देना है टी स्क्वायर से, तो two t power four divided by t square, two t square बने गए। तो यहां पर क्या आ जाएगा, two t square, clear. Two t square ये आ गया। अब टू टी स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करना है तो ये बन जाएगा टू टी पावर फोर। ऐसे ही टू टी स्क्वायर को जीरो टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, zero t power three. Two t square को मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री से तो minus six t square. Simple calculation है, ज्यादा कुछ विशेष नहीं है, ठीक है। बेसिक कैलकुलेशन चल रही है। साइन चेंज करो जरा, ये कैंसिल आउट, आगे plus three minus zero three ही रह जाएगा, minus two plus six plus four t square हो जाएगा और माइनस नाइनटी, माइनस नाइनटी, ठीक है। अब इस फर्स्ट वाले को इस फर्स्ट वाले से डिवाइड दो तो ये क्या हो जाएगा, three t power three divided by t square which is equal to three t, three t, ठीक है, यहां तक क्लियर है। तो ये चीज हो गई थ्री टी यहां पर लिखी जाएगी और इस थ्री टी से इन तीनों को मल्टीप्लाई करके आप यहां पर लिखोगे तो क्या बनेगा जरा देखें। थ्री टी इंटू दिस, मतलब टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना थ्री टी को, तो थ्री टी पावर थ्री आ गया, three t into zero t, zero t power three हो गया, क्योंकि one power one sorry two power आएगी ना, one power one power two power आएगी। थ्री टी को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे माइनस का नाइन टी बनेगा, देखते हैं क्या आता है। Sign change, minus minus plus, cancel, four t square, ये, ये फोर टी स्क्वायर ही बचेगा, cancel, minus nine plus nine zero t, और लास्ट माइनस ट्वेल्व और लिख लो यहां पर, काम खत्म। उसके बाद में इसको जरा डिवाइड देना, इससे आप लिखोगे four t square divided by t square which is equal to what, four. So last plus four और ले लो, प्लस फोर लेते ही क्या बन जाएगा ये four t square plus zero t minus four into three twelve and zero remainder, कुछ नहीं बचा, सब कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस लगाते ही, साइन चेंज करते ही हो जाएगा। जीरो रिमाइंडर आ गया। आप लिखोगे कि since remainder is equal to zero therefore, कहां लिखूं कहां लिखूं, जगह नहीं है यार, इधर लिख लेते हैं, थोड़ा एडजस्ट करते हैं, यहां पर लिख देता हूं मैं, since remainder is equal to zero therefore t square minus three, t square minus three, या फर्स्ट पॉलिनोमियल लिख दो सिर्फ, चलो टी स्क्वायर माइनस थ्री लिख देता हूं, t square minus three is, is a factor, is a factor of, uh, this polynomial. This polynomial means 2t power 4 plus 3t cube minus 2t square minus 9t minus 12। थोड़ी जगह की शॉर्टेज थी, एडजस्ट कर लेना और सिस्टमेटिकली लिख देना कि first polynomial is, uh, a factor of second polynomial, बस रिमाइंडर जीरो आया, ये लॉजिक है और कुछ लॉजिक नहीं है। चलो मेरे ख्याल से ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। और सिमिलरली दो पार्ट और हैं सेकंड क्वेश्चन के, सेकंड पार्ट पे आते हैं अपन, और सिंपल डिवाइड है इसमें, इसमें कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना क्योंकि यहाँ four three two one zero power दे रखी है, टू वन जीरो पावर दे रखी है, सब कुछ नॉर्मल है, सिर्फ आपको डिवाइड लगाने में दिमाग लगाना है और कहीं दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। तो three x power four plus five x power three minus seven x power two plus में टू एक्स और प्लस में टू, और यहां हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स और प्लस में वन। क्लियर है यहां तक? अब यहां से फर्स्ट को फर्स्ट से डिवाइड दोगे तो three x power four upon x square, देना जरा डिवाइड कितना आ रहा है, इन दोनों को डिवाइड दोगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा कि नहीं आएगा? फोर पावर से टू पावर कैंसिल होगी, टू पावर बचेगी, तो थ्री एक्स स्क्वायर वहां लिखा। अब इस थ्री एक्स स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो three x square into x square, three x power four, three x square into three x, nine x power three, क्योंकि वन और टू पावर थ्री पावर हो जाएगी, एंड थ्री एक्स स्क्वायर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर ये आ गया। अब जरा सब्ट्रैक्ट कर दो, सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहां माइनस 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 साइन खत्म, क्या बचा, nine sorry five minus nine minus four x cube और minus seven minus three minus ten x square and plus two x, plus two x. दे जरा डिवाइड, इसको इससे डिवाइड दो, so minus four x cube divided by x square, ये कैंसिल आउट होगा तो क्या बनेगा, माइनस फोर एक्स बचेगा, माइनस फोर एक्स बचेगा, ठीक है, माइनस फोर एक्स हो जाएगा। और इस माइनस फोर एक्स को इससे मल्टीप्लाई कर दो, minus four x into x square minus four x into x square x cube हो जाएगा, और minus four x into three x minus twelve x हो जाएगा, minus four x into one minus four x हो जाएगा। कर लो जरा, सब्ट्रैक्ट कर लो, ये हो गया प्लस साइन, ये हो गया प्लस साइन, ये हो गया प्लस साइन, साइन चेंज कर लिए सब में, तो minus ten plus twelve plus two x square plus two plus four plus six x और लास्ट प्लस टू और आ जाएगा, प्लस टू लास्ट और आ गया। अब आप वही सेम टू एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड दोगे तो कितना बनेगा, टू एक्स स्क्वायर को जब एक्स स्क्वायर से डिवाइड दोगे तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बनेगा two, so plus two plus two और plus two into this two x square, two into three x six x और two into one plus two, सब कुछ सेम आ रहा है, कैंसिल आउट हो जाएगा, हर चीज कैंसिल हो जाएगी, बचेगा कितना, जीरो, कुछ नहीं बचा। जीरो रिमाइंडर आते ही इसका मतलब फैक्टर है। तो आप सेम लैंग्वेज जो पीछे लिखी है, सिंस, मैं यहां लिख देता हूं, since remainder is equal to zero, therefore first polynomial is a factor of, factor of second polynomial. ठीक है, यहां तक आप इसको लास्ट एंड कर सकते हो। तो बहुत इजी क्वेश्चन है। सेकंड के बाद में नेक्स्ट थर्ड देखते हैं। देखो लास्ट वाला ये है कि x cube minus three x plus one, three power के बाद वन पावर आ गई, इसमें तो करना पड़ेगा चेंज। फाइव के बाद सीधा थ्री आ गई, फिर टू वन जीरो, तो दोनों में ही कुछ कुछ जीरो लगा करके अपने को इंसर्ट करना पड़ेगा अपनी तरफ से। तो करते हैं, शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे और क्लैरिटी आएगी उसमें। तो ये बन जाएगा, देखो x की पावर फाइव तो है ही, है ना, जीरो लगा करके फोर पावर ले लो, जो कि नहीं है क्योंकि उसके बाद बाकी सब एज इट इज, क्योंकि सब अवेलेबल है उसके बाद का। ये x की पावर टू हो जाएगी, ये थ्री एक्स हो जाएगा और ये लास्ट में वन हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा आप चाहो तो मैं इसको खिसका ही देता हूँ आगे, आगे थोड़ा शिफ्ट कर लेते हैं इसको, ये आगे शिफ्ट कर लिया। चलो स्टार्ट करेंगे। यहां पर क्या है, x क्यूब है लेकिन स्क्वायर नहीं है तो जीरो लगा दिया मैंने अपनी तरफ से, स्क्वायर नहीं था। और अगेन माइनस थ्री एक्स और plus one as it is लिखेंगे। अब फर्स्ट वाले को फर्स्ट से डिवाइड देकर के आपको पता चलेगा कि वहां क्या लिखना है। तो x की पावर फाइव यहाँ है, थ्री पावर यहाँ है, x power five divided by x power three कितना बना, 2 पावर, क्लियर। सो, अ, मल्टीप्लाई करो, एक्स पावर 2 इस सबसे मल्टीप्लाई होगा तो एक्स पावर 5 हो जाएगा, 2 पावर इससे मल्टीप्लाई होगा तो, और जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो 0 एक्स पावर 2 हो जाएगा, सॉरी 2 और 2 पावर 4 हो जाएगी। सेम ऐसे ही जब इसको इससे करोगे, एक्स स्क्वायर को माइनस थ्री एक्स से करोगे तो माइनस का थ्री एक्स पावर 3 हो जाएगी, 1 पावर और 2 पावर मिलके 3 पावर, और 1 से जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो सिंपल 1 एक्स स्क्वायर आएगा। ये थोड़ी सी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन है, ध्यान से करनी है। सिंपल उसको मैंने इस पूरे पॉलिनोमियल से मल्टीप्लाई करते हुए यहां लिखा है। शांति से काम करना है, कोई जल्दबाजी का काम नहीं करना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे ये है कि साइन चेंज करने हैं, माइनस साइन यहां लगाया, खत्म, ये तो पहले ही खत्म है। यहां साइन चेंज, यहां sign change, minus four x cube plus three x cube, so minus का एक्स क्यूब यहां बचेगा, ये कट के जीरो हो गया तो जीरो एक्स स्क्वायर ये हो गया, और प्लस में थ्री एक्स हो गया और प्लस में वन हो गया। क्लियर, यहां तक ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं। सो, हम्म, लास्ट में उधर एक्स स्क्वायर के साथ में इसको जब आप इससे डिवाइड दे रहे हो तो minus x cube divided by x cube which is equal to minus one, तो यहां बचेगा अपने पास माइनस वन। तो माइनस वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एक्स की पावर 3 हो गया, minus one into zero x square minus zero x square ही हो गया, माइनस लगाओ प्लस लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। माइनस थ्री एक्स को माइनस वन से करोगे तो प्लस में थ्री एक्स हो जाएगा, और माइनस वन को प्लस वन से करोगे तो माइनस वन आएगा। सब कुछ कट रहा है लेकिन एक छोटी सी चीज बच गई, उसलिए प्रॉब्लम हो जाएगी यहाँ पे। ये कट रहा है, ये कट रहा है, ये तो वैसे ही कटा हुआ है, यहाँ चेंज हो गया ना, यहाँ 2 रह गया रिमाइंडर, कुछ आ गया remainder, remainder not equal to zero हो गया। तो आप सेम लैंग्वेज रिपीट कर दोगे, since remainder is not equal to 0 therefore, therefore, uh, not a factor, ये कर दो बस और क्या, नॉट अ फैक्टर, ठीक है। तो फर्स्ट वाला ही फैक्टर था, बाकी दोनों तो फैक्टर आए नहीं है, सेकंड वाला भी नहीं आया था और थर्ड वाला भी नहीं आया है। तो इस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं अपन। ये दो क्वेश्चंस अपन ने कंप्लीट कर लिए हैं। थर्ड पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन वही क्वेश्चन है जो हमने एग्जाम्पल, लास्ट एग्जाम्पल जो किया था, इस पूरे चैप्टर का जो लास्ट एग्जाम्पल लास्ट क्लास में अपन ने किया था, वो एज इट इज सेम है, ऑलमोस्ट सेम कह सकते हो। पैटर्न तो एकदम ही सेम है, बाकी बस यहाँ फिगर्स का फर्क है। और ये क्वेश्चन अपने को सॉल्व करना है। देखो थर्ड क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं, ध्यान से देखेंगे और अभी से स्टार लगा लो इसके, तो कमाल का क्वेश्चन है क्योंकि ये ठीक है, चलिए तो क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि obtain all other zeros of three x to the power four plus six x cube minus two x square minus ten x minus five if two of its zeros are five by three under root and minus five by three under root. थोड़ा ध्यान देना है इसको, थोड़ा ध्यान देना है। देखो कैसे, मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था कि अगर आपको दो जीरोस दे रखे हैं तो उन दो जीरोस की हेल्प से एक पॉलिनोमियल बनाओ और उस पॉलिनोमियल को जो गिवन पॉलिनोमियल है 4 डिग्री का उससे डिवाइड दे दो, उससे बचे हुए जीरोस मिल जाएंगे। ठीक है, तो क्या करना है, जो जीरोस अपने को दे रखे हैं उससे एक नया पॉलिनोमियल बना लो, दोनों जीरोस को मिक्स करके, और उस पॉलिनोमियल से इसको डिवाइड लगा दो, बस इतना काम है। तो कैसे इससे पॉलिनोमियल बनाने हैं देखो ध्यान से, वो हम लोग शुरू करते हैं कि जीरोस है ना, ये जीरोस है, इसका मतलब जीरोस अपने पास कौन कौन से हैं, five by three under root and minus five by three under root. ठीक है, अब यहां पर आप इसको ये लिखोगे कि जीरो है, इसका मतलब x is equal to ही है ये, और साथ में आप लिखोगे कि x is equal to और क्या है, माइनस का five by three under root है, five by three under root है। तो यहां पर आ जाएगा, आ, आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि स्क्वायर कर दो, स्क्वायर किया तो एक्स स्क्वायर, नहीं स्क्वायर करने से बेटर है आप इसको एक साइड ले लो, ये हो जाएगा x minus five by three under root is equal to zero, factor तो ऐसे मिलेगा ना क्योंकि, और ये बन जाएगा x plus five by three under root is equal to zero. तो फैक्टर क्या मिले, एक फैक्टर ये मिला और एक फैक्टर ये मिला, दो फैक्टर आ गए। इनको कंबाइंड कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई करके। तो फाइनली आप x minus five by three under root into x plus five by three under root लिखोगे, और कौन सी आइडेंटिटी लगेगी जो आपने नाइन्थ क्लास में सीखी हुई है, x plus y x minus y वाली आइडेंटिटी यहाँ पर यूज आ जाएगी, और उससे ये बन जाएगा x square minus y square. ये सेम क्वेश्चन किया है अपन ने, इस तरह का सेम। क्या आइडेंटिटी थी, x plus y into x minus y, ninth class की आइडेंटिटी है, वो होती है x square minus y square. तो वो हम लोग यहाँ पर यूज ले रहे हैं। तो ये x प्लस वाई इधर लिखा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस वाला इधर है माइनस वाला इधर है, मल्टीप्लाई में तो लिख ही सकते हैं ना, थ्री इंटू फोर लिखो या फोर इंटू थ्री लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो वही बात है यहाँ पर। तो x प्लस वाई, y मतलब ये चीज, x minus y, again y ये चीज है, तो उसका रिजल्ट क्या बनता है, x square minus y square, तो x square minus this y square. तो क्या आएगा फाइनल, फाइनल आपके पास आएगा, मैं उस तरफ लिख देता हूं बेटर रहेगा, फाइनल आपके पास आ रहा है एक्स स्क्वायर माइनस, देखो स्क्वायर से रूट कैंसिल आउट हो जाता है तो ये फाइव बाई थ्री बन जाएगा, फाइव बाई थ्री बन जाएगा, ठीक है। और इसका एलसीएम ले लो आप, एलसीएम ले लोगे तो ये three x square minus five divided by three आ जाएगा। इस पॉलिनोमियल को सिंपलेस्ट फॉर्म में लेना है तो सिंपलेस्ट फॉर्म में, सिंपलेस्ट फॉर्म में तो आप डिवाइड को हटा दो, ये three x square minus five ही ले लो केवल, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि इस तरह के जीरोस से रिलेटेड कई सारे polynomials बनते हैं। यहां सीधा के से मल्टीप्लाई होकर के लिखा जाता है, कायदे से तो यहां सीधा के से मल्टीप्लाई होकर के लिखा जाता है। मैंने वो नहीं बताया था आपको 2.2 एक्सरसाइज में, जब आपको सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखे हैं, उससे आपको पॉलिनोमियल निकालना है तो कैसे मल्टीप्लाई करते थे ना हम, तो एक तरीके से यही सेम ही कॉन्सेप्ट है, यहां भी के से मल्टीप्लाई होता है और के से मल्टीप्लाई होकर के मतलब ढेरों polynomials ऐसे बनते हैं जिनके जीरोस ये आ रहे हैं, ढेरों बन सकते हैं। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देकर के मैं और समझाता हूं इस चीज को। जैसे मान लो x माइनस वन है और एक x माइनस टू है, एक पॉलिनोमियल ये है और एक पॉलिनोमियल ये है, two into x minus one और x माइनस टू, पॉलिनोमियल तो चेंज हो गया ना, एक के साथ टू लग रहा है, एक के साथ नहीं लग रहा है, पॉलिनोमियल तो चेंज है। तो इसको जीरोस निकालने हैं तो भी इन दोनों को ही जीरो के इक्वल करना पड़ेगा, जब इसके जीरोस निकालोगे तो भी इन दोनों को ही जीरो के इक्वल करना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली जीरोस तो वन और टू ही है, इसके भी और इसके भी। तो कहने का मतलब यहां पर साथ में कुछ और भी लगाया जा सकता है, उसको के बोल दिया हमने। तो कैसे हम बाकी के polynomials निकालते हैं या इन दोनों से कंबाइंड पॉलिनोमियल कैसे निकालते हैं, के लगा करके, के लगा दो, के लगा दो। और आप इतने कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियो में नहीं जाना चाहते तो के की वैल्यू जैसे यहाँ पर थ्री लेकर के काम हो रहा है, three x square minus five upon three, और ये थ्री से थ्री कट जाएगा और ये three x square minus five आ गया। तो सिंपलेस्ट फॉर्म क्या बन गई, three x square minus five बन गई। For k is equal to, for k is equal to three, ये सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया। और सिंपलेस्ट फॉर्म में मतलब डिवाइड वाला ना हो तभी हम लोग उसको आगे डिवाइड देंगे, मतलब अगले स्टेप तक पहुंचाएंगे कि ये हमारे पास पॉलिनोमियल कलेक्ट हुआ है जिसको इससे डिवाइड दे रहे हैं अपन। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग सकता है आपको, हो सकता है बहुत सारे टीचर्स आपको ये नहीं बोलें कि के लगा करके करना है, कि आप हटा के कर दो, बहुत सारे लोग ये बोलेंगे आपको, या बहुत सारे यूट्यूब पर आप वीडियोस देखोगे तो ऐसा होगा कि बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि यहाँ के लगाने की कोई जरूरत नहीं है, सिंपल मल्टीप्लाई करो, जैसा कि पिछले वाले एग्जाम्पल में मैंने भी बताया था, और यहाँ भी करो और नीचे वाले को बस हटा दो, यूं ही हटा दो, या फिर कह देते हैं कि इक्वल में जीरो समझ लो कि वो थ्री जीरो से मल्टीप्लाई हो गया और वो हट गया और बचा केवल ये। ऐसा नहीं होता, लॉजिक गलत है। वो काम अल्टीमेटली वही हो रहा है कि रिजल्ट सिंपलेस्ट फॉर्म में मिल रहा है उनको भी, अपने को भी, लेकिन उनका लॉजिक गलत है। वो जिस लॉजिक से बता रहे हैं वो चीज, वो चीज गलत है। जीरो के इक्वल कर कैसे सकते हो, इक्वेशन थोड़ी है, पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल के इक्वल में कुछ नहीं होता।
तो इसलिए यहाँ के लगा करके इस मेथड को अगर आप समझोगे तो वो बेटर अप्रोच है, अदरवाइज नीचे से हटाना है अपने को, बस ये बेसिक बात तो यही है कि नीचे वाला नहीं लेना होता है, बस डिवाइड वाला नहीं लेना। ये भी पॉलिनोमियल वही है जिसके जीरोस ये आएंगे, यही जीरोस आएंगे इसके भी, करके देख लेना भले। तो इसलिए इनफाइनाइट polynomials आते हैं ऐसे, जैसे मैंने एग्जांपल दिया ही ना, इसके भी जीरोस वन और टू ही आएंगे, इक्वल जीरो करके देखोगे तुम, इसके जीरोस अब जब आप निकालने बैठोगे तो भी वन और टू ही आएंगे, लेकिन पॉलिनोमियल में फर्क आ गया, ये टू टाइम्स है पूरा का पूरा। तो ऐसे बहुत सारे polynomials आ सकते हैं के की इनफाइनाइट वैल्यूज आप रख सकते हो, लेकिन हम लोग सिंपलेस्ट वैल्यू रखते हैं ताकि हमारा कट पिट करके रिजल्ट सिंपलेस्ट आए, ताकि आगे का क्वेश्चन सिंपल में चलता रहे। तो अब फिलहाल आगे की बात क्या है, बात बस ये है कि हमें इसको डिवाइड लगाना है इससे। मैं नेक्स्ट वाले पेज पे कर रहा हूं, पॉलिनोमियल मैं यहां पर से लिखूंगा उधर थ्री एक्स की power four plus six x cube, और क्या है पॉलिनोमियल में minus two x square minus ten x minus five, minus two x square minus ten x और माइनस फाइव। जब आप इसको डिवाइड दोगे, ये वाला पॉलिनोमियल है, ध्यान से देखो, three x square minus five, अब यहां पर एक्स वाला टर्म तो है नहीं, टू पावर then zero power, सीधा वन पावर नहीं है। तो जब ऐसा केस आए तो टू थ्री एक्स स्क्वायर के साथ में थ्री एक्स स्क्वायर के साथ में जीरो एक्स लगा दिया करो, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान देने का था। और बस अब बाकी काम तो डिवाइड देने का है। डिवाइड देते टाइम इसको इससे डिवाइड दे लो अलग से ही, ये थ्री एक्स स्क्वायर से डिवाइड हुआ, कैंसिल आउट हो गया, फोर पावर से टू पावर कैंसिल, एक्स की पावर बन जाएगी टू, एक्स स्क्वायर इससे मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा थ्री एक्स की पावर फोर, ये इससे मल्टीप्लाई किया थ्री एक्स की पावर फोर प्लस में x square into zero x, zero x cube रह जाएगा, x square into minus five minus five x square हो जाएगा, और सब्ट्रैक्ट कर लो अब इसको, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करोगे साइन चेंज होंगे, ये तो कटेगा, हमेशा कटता है, फिक्स पैटर्न है। मतलब दसों डिवाइड दे लिए अपन ने, दस क्वेश्चंस कम से कम किए होंगे शायद, तो अब तो रट गया होगा मेरे ख्याल से, बहुत फास्ट स्पीड आ जानी चाहिए आप लोगों की भी। Six x cube minus zero x cube, six x cube ही रहेगा, minus two plus five plus three होता है, और ये माइनस टेन एक्स एक ले लेना है अपने को ऊपर से। चलो आगे बढ़ते हैं, सेम वही काम, वो तो इसको इससे डिवाइड देना है, तो सिक्स है, ये रफ का काम है इस तरफ है ना, हमेशा ध्यान रखना, इसको फेयर में मत करना है। ये तो अपना टू टाइम्स कट गया, और थ्री पावर से टू पावर कट जाएगी तो टू एक्स आ जाएगा ये फाइनली। तो यहां पर क्या लिखा जाएगा, टू एक्स। अब इस टू एक्स को मल्टीप्लाई कर लो इससे, क्या आएगा, two x into three x square six x cube, ये तो बनना ही है, two x into zero x, zero x square, two x into minus five minus ten x.
ठीक है, और साइन चेंज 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 कटा, थ्री एक्स स्क्वायर ही बचा क्योंकि plus three minus zero plus three बचेगा, minus ten plus ten zero x हो गया और माइनस फाइव यहाँ आ गया। ये सेम ही दिख रहा है तो प्लस वन लगा लो, इसमें तो कोई सोचने की बात है नहीं। और ये वन से मल्टीप्लाई होकर के सेम टू सेम आ जाएगा, three x square plus zero x minus five and result remainder zero. Remainder zero आना ही था क्योंकि वो फैक्टर है उसका, उसके जीरो से बनाया है, तो ऐसे केस में तो हमेशा जीरो आएगा ही आएगा। और उसके बाद बाकी के दो जीरोस निकालने के लिए क्या करोगे आप, उसके चार जीरोस है ना उस पॉलिनोमियल के, तो बाकी के दो जीरोस निकालने के लिए क्या करोगे, क्वेश्चन क्या था, मैंने शायद क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं है। Obtain all other zeros of this if two of its zeros are this. मैंने सीधा एग्जाम्पल का रेफरेंस दे दिया शायद आपको। <laughs> तो दो जीरोस अपने को दे रखे थे, बाकी के दो निकालने हैं, तो इन दो से हमने पॉलिनोमियल बनाया, उस पॉलिनोमियल से हमने इसको डिवाइड दिया, डिवाइड देने के बाद जो डिवाइड से रिजल्ट आया ये, इसकी हेल्प से रिमेनिंग टू जीरोस मिलेंगे। तो रिमेनिंग टू जीरोस कहां से मिलेंगे, यहां से। X square plus two x plus one के फैक्टर कर लो भाई, इससे जीरोस निकालो, बहुत इजी फैक्टर है इसके। आप इस टू एक्स को ब्रेक करोगे भाई, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर क्या चाहिए अपने को, प्लस टू, और मल्टीप्लाई करने पर क्या चाहिए, plus one, one into one. तो जब भी मल्टीप्लाई दो ऐसे नंबर जिनका मल्टीप्लीकेशन वन आता है, वो तो एक ही चॉइस हुआ ना, वन इंटू वन, और तो कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि मल्टीप्लाई करने पर वन आ जाए। तो यहाँ तो सिंपल सिचुएशन है, x square plus one x plus one x plus one, इन दोनों में से कॉमन आ गया एक्स, इन दोनों में से कुछ कॉमन नहीं है तो वन ले लो। एक बार x प्लस वन दिख रहा है, दूसरी बार भी x प्लस वन दिख रहा है, हो सकता है सेम आ जाए दोनों बार, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है उससे। आप जीरोस निकालो, जीरोस निकालने के लिए क्या काम करना है, एक बार तो x प्लस वन को जीरो के इक्वल करोगे और दूसरी बार भी x प्लस वन को ही जीरो के इक्वल करोगे, तो इससे आया माइनस वन, इससे भी कितना ही आया माइनस वन। तो ऑल जीरोस कौन कौन से हो गए, ऑल जीरोस मैं यहां लिख देता हूं, सारे के सारे जीरोस ही अगर लिखने हो तो क्या लिखोगे, तो फिर आप लिखोगे कि एक बार तो ये, एक बार ये, मतलब five by three under root comma minus five by three under root comma minus one comma minus one, ये चार जीरोस आए उसके, ये चार जीरोस आ गए, तो रिमेनिंग ये थे, ठीक है।
तो ये है ओवरऑल, इस तरह से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अब हमारे पास दो क्वेश्चंस बचे हुए हैं 2.3 एक्सरसाइज के और एक एग्जाम्पल बचा हुआ है, एग्जाम्पल नंबर 5। तीनों ही अच्छे क्वेश्चंस हैं, समझने लायक क्वेश्चंस हैं, तो वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो में हम लोग इतना ही पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, और ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके जरूर बताओ, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और नए-नए वीडियोस को बनाने का इस तरह के। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, bye bye.